जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, एक कमेंट आया था स्टूडेंट का कि कॉलेज में से हमने Admission Cancel करवा लिया और जब हमारा Admission Cancel हो जाता है तो उसके बाद में दूसरे कॉलेज में हमें Admission कैसे मिलेगा। आपने B A, B com, B S C, M A, M com, M S C जैसे कोर्सेज में Admission लिया होगा। अगर हम एम पी की बात करें तो एम पी में ई प्रवेश वेबसाइट के माध्यम से, काउंसलिंग के माध्यम से आपने Admission लिया होगा। आपका Admission हो गया और Admission करने के बाद आपके मन में ख्याल आता है, क्या ख्याल आया कि हमने जिस कॉलेज में Admission लिया उस कॉलेज में हमें Admission नहीं लेना है, हमें दूसरे कॉलेज में Admission लेना चाहिए था। मान के चलिए आपने एक कॉलेज में Admission लिया, एक कॉलेज में Admission तो ले लिया, इसके बाद में अब हमें इसमें से कैंसिल करवा कर बी नाम के किसी दूसरे कॉलेज में Admission लेना है, तो अब इस कॉलेज में हमारा Admission कैसे होगा, सारी जानकारी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के माध्यम से। दोस्तों एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं, आपको पता है अगर हम एमपी में बात कर रहे हैं, एमपी में ई प्रवेश के माध्यम से आपने Admission लिया हुआ, ई प्रवेश के माध्यम से काउंसलिंग करवाई जाती है और इसके माध्यम से आपका Admission होता है, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या करना होता है, registration, choice filling, document verification करना होता है। इसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट आती है, मेरिट लिस्ट में नाम आने के बाद में आप अपनी फीस जमा करते हैं और आपका Admission कंप्लीट हो जाता है। अब आपका Admission कंप्लीट हो गया। और यहाँ पर एक बात और बताऊँ तो हमारे यहाँ पर फर्स्ट राउंड हुआ था इस बार 2023 में, और सीएलसी के यहाँ पर हमारे 1 2 3 4 5 6 7 और 8, 8 राउंड हुए हैं सीएलसी के। तो यहाँ पर आपने किसी भी राउंड में Admission लिया हो, मान के चलिए आपने सीएलसी के फर्स्ट राउंड में Admission ले लिया, ठीक है, एक कॉलेज में आपने Admission लिया, एक कॉलेज में, अब आपको इसमें से Admission Cancel करवाना है, तो Admission Cancel कैसे होगा, सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको Admission Cancel करवाने के लिए ई प्रवेश पर ही ऑनलाइन Admission Cancel का एक लिंक प्रोवाइड कराया गया है। उस लिंक पर क्लिक करके एक फॉर्म होता है वो सबमिट करना होता है। फॉर्म सबमिट करने के बाद आपका Admission पूरी तरह से कैंसिल कर दिया जाएगा और आपकी जो फीस होती है वो भी रिफंड कर दी जाती है। 2 दिन के अंदर आपके अकाउंट में फीस आ जाती है। वो फॉर्म कैसे भरना है मैंने वीडियो बना दिया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब दोस्तों आपका यहाँ से Admission Cancel हो गया। अब आपने एक कॉलेज में जो Admission लिया था वो तो आपका अब क्या है, अब आपका Admission Cancel हो गया। अब आपको क्या करना होगा, अगले राउंड का इंतज़ार करना होगा, ठीक है। चाहे आप दूसरे राउंड का इंतज़ार कर सकते हैं, तीसरे, चौथे, पाँच, अब इससे कोई मतलब नहीं। मान के चलिए आपने फर्स्ट राउंड में Admission लिया था और आपका Admission Cancel हो गया। अब मान के चलिए आपका दूसरा राउंड आया, आप इसमें Admission नहीं ले पाए, तीसरा राउंड आया, इसमें भी नहीं ले पाए, तो अब आपको फोर्थ राउंड में आपका मन आया कि हमें न्यू कॉलेज में Admission लेना है, यानी कि बी नाम के कॉलेज में Admission लेना है।
तो अब आपने जो ए कॉलेज में Admission लिया था वो तो आपका कैंसिल हो गया, ठीक है। अब आपको बी नाम के कॉलेज में Admission लेना है, तो बी नाम के कॉलेज में Admission लेने के लिए अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको registration, choice filling, document verification ये काम करने होते थे पहले, मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर अब आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, जो आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया था ना, जो ए नाम की कॉलेज में Admission लिया, तो वो रजिस्ट्रेशन आपका काम कर जाएगा। बस आपको यहाँ पर केवल और केवल, बस आपको यहाँ पर केवल और केवल क्या करनी होगी, यहाँ पर चॉइस फिलिंग करनी होगी, ठीक है। क्या करनी होगी, ओनली चॉइस फिलिंग करनी होगी और कोई भी काम आपको करवाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट आएगी, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा और आप उस कॉलेज में फिर से फीस जमा कर देना और आपका Admission कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से हमें क्या करना होता है, अपना Admission Cancel करवा करके हम अपने दूसरे कॉलेज में Admission ले सकते हैं। बात समझ में आ गई। एक बात और मैं आपको बता दूँ कि आप जिस राउंड में Admission लेते हैं, आपने फर्स्ट राउंड में Admission लिया तो आपका फर्स्ट राउंड में Admission Cancel नहीं होगा, फिर आपके Admission Cancel के लिए दूसरे राउंड का इंतज़ार करना होता है, ठीक है। दूसरे राउंड का, तीसरे राउंड का, चौथे राउंड का आपको इंतज़ार करना होगा। मान के चलिए आपने फर्स्ट राउंड में Admission Cancel करवा दिया और चौथा राउंड आया, तो चौथे राउंड में आप क्या करना, Admission Cancel करवा देना, कैंसिल हो जाएगा दो दिन के अंदर। फिर आप क्या करना, चॉइस फिलिंग कर लेना, इसमें बी नाम का कॉलेज सेलेक्ट कर लेना और आपका फीस सबमिट करके अपना Admission कंप्लीट हो जाएगा आपके दूसरे कॉलेज में। तो इस तरह से एक कॉलेज से Admission Cancel करवा करके हम दूसरे कॉलेज में Admission ले सकते हैं। बस सबसे पहले क्या करना होता है कि हमने जिस राउंड में Admission लिया होता है उस राउंड में Admission Cancel नहीं होता, उसके बाद हमें नए राउंड का इंतज़ार करना होता है और नए राउंड जब आ जाता है हमारा तो इसमें हम अपना Admission Cancel करवा लेंगे। इसके बाद इसी राउंड में हम चॉइस फिलिंग करवा लेंगे, ठीक है। और चॉइस फिलिंग होने के बाद में हमें नया कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा और हमारी फीस सबमिट हो जाएगी। Admission Cancel का मैंने फॉर्म भरने का पूरा एक कंप्लीट वीडियो बना दिया है, उस वीडियो को आप देख लेना। ये पूरा फॉर्म होता है, ये हमें सबमिट करना होता है, मैंने कंप्लीट बना दिया है इसके बारे में कंप्लीट वीडियो, ठीक है, उस वीडियो को देख लेना। साथ ही Admission Cancel के बारे में भी वीडियो बनाया है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। जरा इसका ये थंबनेल है, इस थंबनेल को आप देख लेना। ये है कि College Admission Cancel करने का फॉर्म हमें ऑनलाइन कैसे भरना है, इसको आप वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद मैंने एक और वीडियो बनाया था Admission Cancel के लिए कि Admission Cancel होने के बाद फीस वापस होगी या नहीं, कैसे चेक करें फीस वापस आई या नहीं, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बना दिया है, इसको भी देख लेना। तो दोस्तों आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी, कॉलेज में से Admission Cancel करवाने के बाद में दूसरे कॉलेज में Admission कैसे होगा, सारी जानकारी मैंने आपको समझा दी है। उम्मीद कर रहा हूँ पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी। वीडियो को शेयर कर देना। मिलते अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।